Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda 24/7 में आपका स्वागत है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास और आज हम देखते हैं कि क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग tomato पढ़ने वाले हैं। क्या tomato पढ़ने वाले हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं, तो उन सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखते हुए शुरू करते हैं अपनी क्लास को और देखेंगे कि क्या खास होने वाला है। तो चलिए बच्चों शुरू किया जाए अपनी क्लास को। हम लोग tomato पढ़ रहे हैं, हमने वेजिटेबल की क्लास स्टार्ट कर दी है, यानी कि अब हम जो Agriculture Foundation Classes हैं उसमें हम लोग फ्रूट को कंप्लीट कर चुके हैं और अब हम वेजिटेबल की तरफ धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। तो चलिए बच्चों शुरू किया जाए अपनी क्लास को और देखेंगे कि आज हम लोग क्या खास करने वाले हैं। ठीक है, क्या खास होने वाला है, यानी कि जो क्लासेस हैं अब वो क्या खास होने वाली हैं। चलिए देखते हैं अपनी क्लास में हम लोग tomato को पढ़ने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए बच्चों शुरू किया जाए। जल्दी से एक बार आप कमेंट करो, बताओ कि हाँ सर स्टार्ट किया जाए। ठीक है, चलिए जो बच्चे नए हैं, जो चैनल पर नए जुड़े हैं और इन्होंने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। आगे जिन्होंने अड्डा का 24/7, adda247 का मोबाइल ऐप नहीं डाउनलोड किया है वो मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लें और आ, उस पर डेली क्विज का फायदा उठा सकते हैं। चलिए तो देखते हैं बच्चों अपनी क्लास को, यानी कि आज जो हम लोगों की क्लास है हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो उसमें हम लोग tomato पढ़ने वाले हैं। क्या आपको मालूम है कि हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? Tomato को पढ़ने वाले हैं और tomato आपका काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है, तो उस tomato को पढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि tomato का क्या, tomato का साइंटिफिक नेम क्या होता है। ठीक है, कि tomato का साइंटिफिक नेम क्या होता है, तो जो इसका बोटेनिकल नेम है वो होता है सोलेनम, सोलेनम लाइकोपर्सिकम। ठीक है, क्या क्या साइंटिफिक नेम होता है बच्चे? होता है सोलेनम लाइकोपर्सिकम। ठीक है, सोलेनम लाइकोपर्सिकम इसका साइंटिफिक नेम होता है। कहीं कहीं आपको लाइकोपर्सिकम स्कूलेंटम लिखा भी मिलेगा। क्या हो सकता है कि आपको कहीं कहीं लाइकोपर्सिकम स्कूलेंटम भी लिखा मिले। तो अब आपके ये क्या है, ये कुछ सिनोनिम्स होते हैं जो नाम बदल दिए जाते हैं, कभी-कभी थोड़े से चेंजेस कर दिए जाते हैं, तो उसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। इसका क्या नाम है? सोलेनम लाइकोपर्सिकम आपको लिखा अब मिलेगा। ठीक है, पहले लाइकोपर्सिकम स्कूलेंटन आपको लिखा मिलता था। ठीक है, चलिए ये तो हो गए इसके नाम की बात। अब हम इसके फैमिली की बात करते हैं। तो इसकी जो फैमिली है वो होती है सोलेनेसी। क्या होती है? इसकी जो फैमिली है वो सोलेनेसी होती है। ठीक है बच्चे, कौन सी होती है? सोलेनेसी फैमिली इसकी होती है। बोलो यहां तक चीजें क्लियर हैं? चलिए यहां तक अगर चीजें क्लियर हैं तो फिर हम लोग आगे चलते हैं। जल्दी से एक बार आप लोग कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ पर सारी चीजें क्लियर हैं। क्या यहाँ पर सारी चीजें क्लियर हैं? तो फिर अब हम लोग आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि हाँ सर। चलिए Very good evening Durgesh. चलिए दुर्गेश, तो देखो बच्चे अब हम आगे चलते हैं और अपनी बात को देखते हैं कि अब आगे और क्या इसमें इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ठीक है, क्या है अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो अब आपका जो क्रोमोसोम नंबर है वो कितने होते हैं tomato के, तो वो होते हैं 24। क्या होते हैं? वो होते हैं 24, यानी कि टू एन बराबर 24 क्रोमोसोम नंबर्स इसमें पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे बात करेंगे ओरिजिन प्लेस की। तो इसका जो ओरिजिन प्लेस होता है वो क्या होता है? इसका ओरिजिन प्लेस पेरू या मैक्सिको, यानी कि जो सेंट्रल अमेरिका वाला रीजन है वो आपका होता है। पेरू या मैक्सिको आपको लिखा मिलेगा तो फिर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ठीक है, यहाँ तक चीजें क्लियर हैं। चलिए यहाँ तक अगर चीजें क्लियर हैं तो अब हम आगे चलते हैं। Tomato की इमेज तो आपने देखी होगी, आराम से सबने इसकी इमेज देखी होगी। क्या ये tomato है आपका, और इमेज आपने अच्छे से देखी होगी, आप रोज इस्तेमाल करते होंगे एज ए वेजिटेबल के तौर पर, आप इसको खूब खाते होंगे, तो इमेज में आपको कोई डाउट नहीं है कि आपने tomato नहीं देखा होगा। ठीक है, अब हम लोग आगे बात करेंगे, हम बात करेंगे किसके, tomato के टाइप्स की। किसकी बात करेंगे? टाइप की बात करेंगे। तो दो टाइप होते हैं tomato में। कितने? दो टाइप होते हैं। पहला टाइप होता है डिटर्मिनेट टाइप। क्या लिखा है? पहला होता है आपका डिटर्मिनेट टाइप, यानी कि हम देखते हैं कि डिटर्मिनेट क्या होता है, और दूसरा टाइप होता है इनडिटर्मिनेट। क्या दो टाइप होते हैं, एक होता है डिटर्मिनेट, दूसरा होता है इनडिटर्मिनेट। क्या इनडिटर्मिनेट? तो दोनों टाइप को देखेंगे। पहले हम किस टाइप की, पहले हम डिटर्मिनेट टाइप की बात कर लेते हैं। ठीक है, यहां तक क्लियर है सारी चीजें। चलिए यहां तक क्लियर है तो फिर बहुत अच्छी बात है, हम आगे चलते हैं, आगे देखेंगे। ठीक है बच्चों, मंडे से आपकी क्लासेस में थोड़ा सा परिवर्तन हो जाएगा। क्या जो इफ्को फाउंडेशन की क्लासेस हैं, ये आ, इफ्को कह रहा हूँ, जो Agriculture Foundation की क्लासेस हैं, उसमें क्लासेस आपकी सारी चलेंगी, क्लासेस के लिए आप परेशान मत होना, सिर्फ टाइमिंग में थोड़ा सा चेंजेस हो जाएगा, वो आपको यूट्यूब पर दिख जाएगा। जैसे ही आप चैनल खोलेंगे वहां पर आपको नई टाइमिंग आपको दिख जाएगी, थोड़ा सा चेंजेस आपको दिख रहा है। यहाँ पर भी आपको लग रहा है कि सर यहाँ पर इस टाइम वर्षा मैम क्लास लेती थी तो और मैं ले रहा हूँ, तो चेंजेस आपको दिख रहे हैं। मंडे से आपके चेंजेस हो जाएंगे थोड़े से टाइम में। ठीक है, क्लासेस जितनी चल रही हैं उतनी ही चलेंगी, बस थोड़ा सा क्लास आगे पीछे हो जाएगी, कोई क्लास पहले हो जाएगी, कोई किसी की क्लास बाद में हो जाएगी। जैसे मेरी क्लास है, हो सकता है लेट हो जाए, मैम की क्लास है चेंज हो जाए, तो इस तरीके से चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्लास आपको जो चल रही थी वही क्लासेस चलेंगी। ठीक है, क्लासेस में कोई चेंजेस नहीं है, सिर्फ समय में चेंजेस होगा, वो भी 5 से 10 चलती हैं, 5 से 10 ही चलेंगी, लेकिन बस थोड़ा सा सब्जेक्ट चेंज हो जाएंगे कि किसी को थोड़ा सा पहले हो जाएगा सब्जेक्ट, किसी का लेट हो जाएगा। ठीक है बच्चे, चलिए तो अब हम आगे बात करते हैं।
आगे बात करते हैं type of plants. Determinate type जो होते हैं उनकी बात करते हैं कि ये डिटर्मिनेट टाइप कौन-कौन से होते हैं। तो डिटर्मिनेट में पहला आपका होता है, कह रहा inflorescence occur more frequently in almost every internode until terminal ones are formed and elongation cease. कह रहा है कि जो डिटर्मिनेट होते हैं, डिटर्मिनेट की जो ग्रोथ होती है वो एक लिमिटेड हाइट तक आती है। क्या एक लिमिटेड हाइट तक ग्रोथ आएगी, उसके बाद जो टॉप पोर्शन वाली बड होती है वो टॉप पोर्शन वाली बड फ्लावरिंग बड में कन्वर्ट हो जाती है और उसकी जो ग्रोथ है वो वहीं पर रुक जाती है। यानी कि जब आपका कोई प्लांट है और इसकी वेजिटेटिव ग्रोथ यहाँ तक बढ़ी और यहाँ पर लास्ट यानी एपिकल ग्रोथ जो है वहां पर फ्लावर आ गए, यानी कि वो वेजिटेटिव बड अब फ्लावरिंग बड में कन्वर्ट हो गई और ग्रोथ वहां पे क्या हो गया, ग्रोथ आपकी वहीं तक सीज हो गई, यानी कि एक डेफिनेट हाइट तक उसने ग्रोथ किया। कितना, एक निश्चित हाइट तक ग्रोथ किया, तो उसको कहते हैं डिटर्मिनेट टाइप। अगला है, कह रहा in at this point in another word it may be definite और self topping at the main stem terminates with a flower cluster. या तो इसको आप सेल्फ टॉपिंग वैरायटीज कह सकते हैं कि जो कैसे, जो आपकी कहां तक, जो आपकी जैसे ही टॉपिंग ऊपर पहुंचेगी फ्लावर बड जो है वो फ्रूटिंग बड, वेजिटेटिव बड जो है वो आपकी फ्रूटिंग बड में कन्वर्ट हो जाएगी। अभी हम आपको इमेज दिखाएंगे, उससे आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। दूसरा होता है आपका इनडिटर्मिनेट। कौन सा? दूसरा होता है इनडिटर्मिनेट टाइप। ठीक है बच्चे, <coughs> दूसरा इनडिटर्मिनेट टाइप होता है, तो कह रहा है inflorescence cluster occurs at every third internode and main axis continue to grow indefinitely. कह रहा है कि हर तीसरा, क्या हर तीसरा जो आपका बड क्या है, हर तीसरा इंटरनोड जो है वहां से आपका क्या निकलता है, वहां से आपकी नई ग्रोथ निकल आती है और ऐसे ऐसे करके ये एक अनडेफिनेट हाइट तक यानी कि इनडेफिनेटली तक बढ़ती जाती है, यानी कि इसमें फ्लावरिंग बड वेजिटेटिव बड दोनों अलग अलग आपकी निकलती रहती हैं। इमेज हम आपको दिखाएंगे, इमेज से आप आइडिया लगा पाएंगे कि कौन सा डिटर्मिनेट है कौन सा इनडिटर्मिनेट है। ठीक है, देखो ये है आपका इनडिटर्मिनेट और ये है आपका डिटर्मिनेट। देखो डिटर्मिनेट में क्या है, प्लांट्स बढ़ा और बढ़ने के बाद ऊपर आके यहाँ पे फ्लावरिंग कन्वर्ट हो गई और इसमें क्या आ गए, फ्रूट आ गए और इसकी हाइट क्या हो गई, वहीं तक जाके लिमिटेड हो गई। क्या हो गई, वहीं तक जाके लिमिटेड हो गई। तो इसको कहा डिटर्मिनेट, यानी कि पहले वेजिटेटिव ग्रोथ पूरी हुई, फिर फ्लावरिंग आई और फ्लावरिंग आने के बाद फ्रूट्स आए और वहीं पे ग्रोथ इसकी रुक गई, यानी कि फिर इसकी ग्रोथ नहीं बढ़ेगी। तो ये है आपका डिटर्मिनेट।
और इनडिटर्मिनेट, इनडिटर्मिनेट में क्या होता है कि इनडिटर्मिनेट में हर तीसरा नोड यानी कि ये ग्रोथ आएगी, यहाँ पर आपके फ्रूट्स आ जाएंगे, फिर इसकी ग्रोथ बढ़ेगी, फिर इसमें यहाँ पे फ्रूट्स आ जाएंगे, फिर इसकी ग्रोथ बढ़ती जाएगी, ऐसे करके इसकी ग्रोथ एक अनिश्चित काल तक यानी कि यानी कि बहुत लंबे समय तक इसकी बढ़ती रहेगी, ठीक है। और आपका ये क्या होगा, इनडिटर्मिनेट होगा और इसकी हाइट हमें लगभग लगभग आपकी बढ़ती रहती है, यानी कि फ्लावरिंग फ्रूटिंग फ्लावरिंग फ्रूटिंग इसमें चलती रहती है। तो ये है आपका इनडिटर्मिनेट टाइप, ठीक है। यहां तक बच्चे चीजें क्लियर हैं। चलिए यहां तक अगर चीजें क्लियर हैं तो अब हम बात करेंगे क्लाइमेट की। किसकी बात करेंगे? अब हम यहां पर बात करेंगे क्लाइमेट की। बोलो बच्चे यहां तक चीजें क्लियर हैं? चलिए जल्दी से बताइए कि यहां तक चीजें क्लियर हैं कि नहीं क्लियर हैं। चलिए यहां तक चीजें क्लियर हैं, तो यहां तक क्लियर हैं तो अब हम बात करेंगे क्लाइमेट की। किसकी? क्लाइमेट की बात करेंगे कि जो आपका tomato है वो कहां पर और कैसे ग्रो करेगा, यानी कि किस क्लाइमेट में वो ग्रो करेगा अच्छे से, ठीक है। चलिए कह रहा tomato is a warm season crop, it is neither tolerant to frost nor water logged condition. कह रहा ये तो वार्म सीजन क्रॉप होती है। कैसी? Tomato जो आपका है वो वार्म सीजन क्रॉप है और क्या और कह रहा है कि it is neither tolerant to frost nor water logged, nor to water logged. कह रहा है ना ही ये क्या होता है, ना ही ये फ्रॉस्ट को टॉलरेट करता है और ना ही ये वाटर लॉगिंग कंडीशन को टॉलरेट कर पाएगा, ठीक है। कह रहा the optimum range of temperature is 20 to 24 degree centigrade. कह रहा ऑप्टिमम टेम्परेचर 20 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड, कितना? 20 से 24 डिग्री सेंटीग्रेड। कह रहा mean temperature below 60 degree and above 27 degree are not desirable, lycopene content not desirable. कह रहा है कि 16 degree centigrade mean temperature, mean temperature का मतलब होता है बच्चे औसत तापमान, यानी कि कह रहा है औसत तापमान 16 से कम नहीं होना चाहिए और 27 से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर ये होगा तो फिर क्या होगा, इस क्रॉप के लिए उतना अच्छा डिजायरेबल नहीं होगा, ठीक है। यहां तक क्लियर है। कह रहा लाइकोपिन कंटेंट, इसको आपको ध्यान रखना है। क्या इसको आपको ध्यान रखना है कि lycopene content is highest at 21 to 24 degree centigrade while the production of the pigment drops off rapidly above 27 degree centigrade.
कह रहा जो लाइकोपिन बनता है, क्या जो लाइकोपिन बनता है वो लाइकोपिन आपका 21 से लेकर 24 डिग्री सेंटीग्रेड पर, किस पर, 21 से लेकर 24 डिग्री सेंटीग्रेड पर बहुत अच्छी मात्रा में बनेगा। और अगर यही टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड या 27 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर हो गया तो फिर क्या हो जाएगा, तो फिर जो लाइकोपिन का कंटेंट है, यानी कि जो लाइकोपिन अभी तक बन रहा था अब वो नहीं बनेगा, यानी कि उसका बनना क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, उतनी अच्छी मात्रा में नहीं बनेगा। ये दो लाइन आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। आगे बात करेंगे सॉइल की, किसकी, आगे हम बात करेंगे सॉइल की कि कौन सी सॉइल इसके लिए प्रेफर्ड होती है या कौन सी सॉइल इसके लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। ठीक है बच्चे, तो देखते हैं सॉइल के लिए कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, कौन सी सॉइल आपकी इसके लिए सबसे बढ़िया मानी जाती है। चलिए देखते हैं। तो सॉइल की बात करते हैं। कह रहा tomato can be grown on a variety of soil but better yield is obtained in well drained soil. कह रहा है कि वेल ड्रेन्ड सॉइल होनी चाहिए, यानी कि जो वाटर की निकासी है या जो जल निकासी है वो आपकी बढ़िया होनी चाहिए, फेयरली फर्टाइल होनी चाहिए, रिच इन ऑर्गेनिक मैटर होनी चाहिए, with fair water holding capacity, यानी कि ऑर्गेनिक मैटर में अधिक होनी चाहिए, वाटर कैपेसिटी या वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो है सॉइल की वो बढ़िया होनी चाहिए। उसके साथ साथ कह रहा for early crop a sandy loam soil is the best. कह रहा अर्ली क्रॉप के लिए सैंडी लोम सॉइल बेस्ट है। However for higher yield heavy soil rich in organic matter are preferred. The best soil pH is six to seven. कह रहा है कि अर्ली क्रॉप अगर आपको लेनी है तो सैंडी लोम सॉइल अगर आपके पास है तो वहां पर आप अर्ली क्रॉप को ले सकते हैं। अर्ली क्रॉप के लिए आपको सैंडी लोम सॉइल सबसे बढ़िया होती है। ठीक है बच्चे, यहां तक चीजें क्लियर है। चलिए आगे कह रहा है, कह रहा however for higher yielding heavy soil, जो हैवी सॉइल है वो आपकी बढ़िया होगी अच्छे उत्पादन के लिए। और साथ साथ ही कह रहा है कि ऑर्गेनिक मैटर में क्या होना चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर में रिच होना चाहिए, तभी आपका क्या होगा, उत्पादन अच्छा होगा। और अगर पीएच की हम बात करें तो पीएच 6 से 7 सबसे बढ़िया होता है आपकी क्रॉप के लिए। क्या पीएच जो है वो 6 टू 7 होता है, सबसे अच्छा होता है इस क्रॉप के के लिए। बोलो यहाँ तक चीजें क्लियर है बच्चे? चलिए आगे हम चलेंगे। अब हम आगे बात करेंगे, आगे बात करेंगे बच्चे किसकी, सीजन्स की बात करेंगे। किसकी, इसके सीजन की बात करेंगे और देखेंगे कि कौन-कौन से सीजन में इसको हम लोग उगा सकते हैं। किसमें, कौन-कौन सीजन में हम लोग इसको उगा सकते हैं, उन सारे सीजन्स की बात करेंगे। तो कह रहा फॉर रेनी ऑटम सीजन, यानी कि बरसात और ऑटम सीजन के लिए कब, तो कह रहा है the seeds are sown in the month of June and July, यानी कि रेनी और ऑटम सीजन के लिए। पहली बात, इस, अ, सीजन्स को पढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि ये आपको ती, तीनों सीजन पे, यानी कि जो थ्री सीजन्स होते हैं उन थ्री सीजन्स में आप इसको उगा सकते हैं। ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज, फोटो पीरियोडिक के हिसाब से, क्या फोटो पीरियोडिक के हिसाब से ये आपका डे न्यूट्रल प्लांट होता है। क्या डे न्यूट्रल प्लांट होता है, तो डे न्यूट्रल प्लांट होगा तो इसको बहुत ज़्यादा खास लाइट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि फ्लावरिंग के लिए इसको कम से कम इतने घंटे या ऐसा कुछ सीन बहुत ज़्यादा खास नहीं होता है जो प्लांट्स डे न्यूट्रल होते हैं। ठीक है, उनके लिए स्पेशली कोई, अ, टाइम आवर की आवश्यकता नहीं होती है कि बारह घंटे से ज़्यादा चाहिए या बारह घंटे से कम चाहिए, ऐसा कोई सीन उनके हिसाब से नहीं बनता है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक क्लियर है। तो इसको हम तीनों सीजन में ग्रो कराते हैं। तो पहला सीजन जो है कह रहा रैनी ऑटम सीजन है, इसमें जो इसके सीड की सोइंग की जाएगी वो जून और जुलाई के महीने में की जाएगी। कब? जून और जुलाई के महीने में की जाएगी। दूसरा हम कहते हैं, दूसरा सीजन जो है वो है ऑटम और विंटर सीजन। क्या? यानी कि एक आपका ये सीजन हो गया, अब ये दूसरा सीजन होगा, तीसरा सीजन हम और देखेंगे। दूसरा सीजन है आपका ऑटम और विंटर सीजन। तो कह रहा इसमें seeds are sown in the month of September and October. कह रहा इसमें जो सीड की सोइंग की जाएगी वो आपकी सितंबर और अक्टूबर के महीने में की जाएगी। ठीक है, कब? सितंबर और अक्टूबर के महीने में की जाएगी। और अगले पॉइंट की बात करें बच्चे तो कह रहा है अगला जो सीजन है यानी कि स्प्रिंग और समर सीजन। कौन सा? स्प्रिंग और समर सीजन। कह रहा seeds are sown in the month of January February. कह रहा है स्प्रिंग और समर सीजन के लिए जो आपकी वो इसकी बुआई करनी पड़ेगी वो कब होगी बुआई इसकी? इसकी बुआई होगी आपकी जनवरी और फरवरी के महीने में। ठीक है, कब? जनवरी और फरवरी के महीने में आपकी इसकी बुआई होगी। तो यहाँ तक आपको ये एक तीन सीजन है, मैंने अभी आपको बताया कि ये डे न्यूट्रल प्लांट है और डे न्यूट्रल प्लांट को बहुत ज़्यादा लाइट के आवर्स जो होते हैं फ्लावरिंग के लिए उसकी आवश्यकता नहीं होती है। तो बच्चों जल्दी से बताओ कमेंट करके कि यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं और सारी बात आपको समझ में आ गई है।
चलिए जल्दी से बताइए कि यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं और आपको बात समझ में आ गई है। तो ये तीन सीजन हैं फोटो पीरियोडिक के हिसाब से मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये तीनों सीजन हैं जिनमें हम क्रॉप को ग्रो करा सकते हैं। चलिए अब हम आगे बात करेंगे सीड रेट की। किसकी? अब हम बात करेंगे सीड रेट की, ठीक है। तो हम सीड रेट की बात करेंगे तो आपको मालूम है कि इसमें दो टाइप के सीड लगते हैं। tomato में आपके दो टाइप के सीड लगते हैं, एक नॉर्मल वैरायटीज के लिए और दूसरा हाइब्रिड्स के लिए। क्या? एक लगता है नॉर्मल वैरायटीज के लिए और दूसरा होता है हाइब्रिड्स के लिए। तो सबसे पहले देख लेते हैं, कह रहा the seed rate depends upon the germination percentage of seed. कह रहा है कि जो सीड रेट होता है वो जो प्लांट्स हैं, जो आपका सीड है उसके जर्मिनेशन परसेंटेज के हिसाब से डिपेंड करता है कि जर्मिनेशन आपका कैसा है, उसके हिसाब से थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है। बट हमेशा एक डाटा जो है वो आपका पर, परफेक्ट कर लिया जाता है कि इतना आपको लगभग लगभग लगाना होता है, ठीक है। तो कह रहा नॉर्मली 300 टू 400 ग्राम, कितना? कह रहा 300 ग्राम से लेकर 400 ग्राम, क्या 300 ग्राम से लेकर 400 ग्राम और 100 ग्राम से लेकर 150 ग्राम, क्या 100 ग्राम से लेकर 150 ग्राम दो आपके सीड रेट लिखे हैं। क्या दो आपके सीड रेट लिखे हैं? कह रहा है कि 300 से लेकर 400 ग्राम और 100 से लेकर 150 ग्राम आपका क्या होता है, ये आपका सीड है फॉर ओपन पॉलिनेटेड वैरायटीज, यानी कि जो नॉर्मल ओपन पॉलिनेटेड वैरायटीज हैं उनके लिए 300 से 400 ग्राम, यानी कि नॉर्मल सीड रेट अगर आपसे पूछे तो आप बताएंगे कि 300 से 400 ग्राम होता है, और अगर आपसे हाइब्रिड्स के पूछ ले तो हाइब्रिड को लिए बताएंगे आप 100 से 150 ग्राम। क्या हाइब्रिड्स के लिए आप बताएंगे 100 से 150 ग्राम और नॉर्मली आप बताएंगे 300 से 400 ग्राम सीड रेट। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीजें क्लियर है। दो आपको सीड रेट दिखाए गए हैं। उसके आगे कह रहा hybrids are required for planting one hectare land. कह रहा है कि ये जो सीड हैं वो एक हेक्टेयर लैंड के लिए रिक्वायर होते हैं। किसके लिए? एक हेक्टेयर लैंड के लिए रिक्वायर होते हैं। चलिए, तो 300 से 400 ग्राम और 150 से 100 से 150 ग्राम आपका सीड, दोनों सफिशियंट हैं। और सफिशियंट होने के साथ साथ 300 से 400 ग्राम वाला नॉर्मल वैरायटीज के लिए और 100 से 150 ग्राम आपका किसके लिए, 100 से 150 ग्राम आपका सफिशियंट होता है हाइब्रिड्स के लिए। यहाँ तक बच्चे क्लियर है? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ तक सारी चीजें क्लियर हैं।
जल्दी से बताओ बच्चे कि हाँ यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। चलिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया है, जो भी बताया है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ तक समझ में आ गई हैं। अब हम आगे चलेंगे, वैरायटीज़ की बात करेंगे। बहुत मज़ेदार है यहाँ पे, ढेर सारी वैरायटीज़ हमने यहाँ पर आपको लिखी हैं। क्या ढेर सारी वैरायटीज़ आपको यहाँ पर दिख रही होंगी, मैंने काफ़ी सारी वैरायटीज़ आपके लिए यहाँ पर रखी हैं। ठीक है, चलिए तो काफ़ी सारी वैरायटीज़ हैं, तो देखते हैं उन वैरायटीज़ में क्या खास है। चलिए बहुत अच्छी बात है, रोहित कह रहे समझ में आ गया, अभिषेक रंजन, चलिए बहुत अच्छी बात है। हाँ ठीक है, तो अब हम बात करते हैं, कह रहा वैरायटीज फॉर फ्रेश मार्केट। क्या कि जो फ्रेश मार्केट के लिए वैरायटीज चाहिए वो आपकी क्या है, वो कौन-कौन सी वैरायटीज आपकी हैं। ठीक है, फ्रेश मार्केट के लिए वैरायटीज जो हैं उसमें पहली वैरायटी है आपकी Pusa early, Pusa early dwarf. ठीक है, क्या ये कॉमा यहाँ पे गलत लग गया है, पूसा अर्ली ड्वार्फ है, Pusa early dwarf, Pusa ruby, Pusa 120, Pant T three, Arka Vikas, Arka Saurabh, CO three, Punjab Kesari और साथ ही साथ पंत बहार। ये वैरायटीज आपकी किसके लिए, फ्रेश मार्केट के लिए, यानी कि क्या जो आपको लोकल मार्केट जैसे होती हैं जहां पर आपको क्या आफ्टर हार्वेस्ट के तुरंत बाद ही आपको सेल करना होता है, जस्ट आफ्टर द हार्वेस्ट. ठीक है, उसके बाद फॉर डिस्टेंस मार्केट, यानी कि वहां पर आपको भेजना है जहां पर आपको क्या, आपको इस अपने प्रोडक्ट को काफी लंबी दूरी के बाद मार्केट को भेजना है, यानी कि जहां पर एक दो दिन का समय लगता है मार्केट में पहुंचने के लिए। ठीक है, तो उसके लिए डिस्टेंस मार्केट के लिए कौन सी वैरायटी आप यूज करते हैं, उसमें है आपकी पूसा गौरव, रोमा, पंजाब, छुहारा बहुत फेमस वैरायटी है, और पूसा उपहार। बच्चे एक बात ध्यान रखना, ये सारी वैरायटीज बहुत फेमस वैरायटीज हैं। अगर आप इतनी भी याद कर लोगे ना तो मुझे नहीं लगता है कि आपको इससे बाहर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, क्या मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। पूसा अर्ली, पूसा अर्ली ड्वार्फ ये एक वैरायटी है बच्चे। ठीक है, Pusa ruby, Pusa 120, Pant T three, Arka Vikas, Arka Saurabh, CO three, Punjab Kesari और पंत बहार फ्रेश मार्केट के लिए। डिस्टेंस मार्केट के लिए पूसा गौरव, रोमा, पंजाब छुआरा और पूसा उपहार, ये आपकी डिस्टेंस मार्केट के लिए है। सर क्लास जल्दी होने लगी, मैं सोचा सात बजे। बच्चे आज क्लास जल्दी हुई है, मंडे से शेड्यूल थोड़ा सा चेंज हो रहा है। क्या क्लास का शेड्यूल जो है वो टाइमिंग चेंज हो रही है, टाइमिंग आपको यूट्यूब पर दिख जाएगी कि मंडे की क्लासेस में टाइम, क्लासें आपकी कोई बंद नहीं होंगी, जो पाँच बजे से लेकर दस बजे तक चलती हैं वो वैसी ही चलेंगी, बस सब्जेक्ट की टाइमिंग चेंज हो जाएगी कि मेरी क्लास हो सकता है आपको आठ बजे मिले, ठीक है, हो सकता है छः, इस टाइम पर छः बजे वाली क्लास में हो सकता है आपको मीनाक्षी मैम पढ़ाएं, ठीक है, तो वो आपको शेड्यूल मंडे को दिख जाएगा चैनल पर, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा। शेड्यूल में थोड़ा सा परिवर्तन हुआ है, ठीक है।
आज की क्लास थोड़ी जल्दी हुई है, कल मंडे से शेड्यूल में परिवर्तन हुआ है तो आप लोग उसको देख लीजिएगा। बाकी आ, वैसे कोई चेंजेस नहीं हो रहे हैं, सिर्फ क्लास की टाइमिंग में चेंज हो रहा है। ठीक है बच्चे, चलिए तो ये यहाँ पर आपको इतनी वैरायटीज दिखाई गई हैं। उसके बाद वैरायटी यहाँ पर बताई गई है प्रोसेसिंग के लिए। प्रोसेसिंग में आपको मालूम है कि tomato से बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं। क्या tomato से बहुत सारी सब चीजें बनाई जाती हैं? ऑल सब्जेक्ट का लिया है क्या सर? बच्चे ऑल सब्जेक्ट्स का मतलब ये है कि जो भी सब्जेक्ट चलते हैं पाँच बजे से लेकर दस बजे तक, जो भी हमारा Agriculture Foundation Classes चलती हैं यूट्यूब पर पाँच बजे से दस बजे तक, उन क्लास की टाइमिंग में थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है। पाँच बजे वाली क्लास सेम रहेगी, छः, सात और आठ बजे वाली क्लास में थोड़ा सा चेंजेस किया गया है। कोई क्लास पहले हो जाएगी, कोई क्लास बाद में होगी, लेकिन क्लास जो हो रही है वो सभी क्लास होंगी। ठीक है, यूट्यूब पर आपको दिख जाएगा, वहां पर आप लोग सारी क्लास की टाइमिंग एक बार देख लेना बच्चे। ठीक है, वहां पर आपको टाइमिंग दिख जाएगी यूट्यूब पर। ठीक है, चैनल पर आपको जो थंबनेल दिखते हैं ना पहले से क्लास के, वहां पर आपको दिख जाएंगे। इफ्को के पेपर में भी आएगा, बिल्कुल आएगा बच्चे, इफ्को के पेपर में क्यों नहीं आएगा, agriculture से ही आता है, agriculture ही मेन सब्जेक्ट है, सौ क्वेश्चन आने हैं तो आपके तो आएंगे ही, बिल्कुल आएंगे बच्चे। ठीक है, चलिए वैरायटी फॉर प्रोसेसिंग, कह रहा है जो प्रोसेसिंग के लिए वैरायटी इस्तेमाल करते हैं वो प्रोसेसिंग के लिए वैरायटी है आपकी पूसा गौरव, उसके बाद राउसा, उसके बाद है आपकी पंजाब छुआरा और आपकी है पूसा उपहार और अर्का सौरभ। ये आपकी क्या, ये आपकी प्रोसेसिंग के लिए वैरायटी यूज होती है। हाँ बच्चे, horticulture हर किसी एग्जाम में आती है, आपका कोई भी एग्जाम हो agriculture का, उस सारे एग्जाम में horticulture जरूर पूछा जाता है और अच्छे खासे वेटेज के साथ पूछा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं सीड के ट्रीटमेंट की। किसके? सीड के ट्रीटमेंट की बात करते हैं। सीड के ट्रीटमेंट की बात करते हैं, कह रहा treat the seed with Trichoderma viride, यानी कि ट्राइकोडर्मा विरिडी से ट्रीट करेंगे। कितना ट्राइकोडर्मा? चार ग्राम चाहिए होगा, और स्यूडोमोनास चाहिए होगा, यानी कि स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस चाहिए होगा दस ग्राम। ये दो क्या हैं? ये दोनों माइक्रोबियल ऑर्गेनिज्म हैं, इनसे इसको ट्रीट किया जाता है ट्राइकोडर्मा विरिडी से और स्यूडोमोनास से। और कार्बेंडाजिम दो kilogram per kilogram of seeds 24 hour before sowing. कह रहा है कि ट्राइकोडर्मा विरिडी आपका चार किलोग्राम प्रति किलोग्राम के हिसाब से ट्रीट किया जाता है, 4 ग्राम प्रति किलोग्राम। और आपका फ्लोरिसेंस यानी कि स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस आपका 10 ग्राम प्रति किलोग्राम के हिसाब से, यानी कि 1 किलोग्राम अगर सीड है तो आपको कितना 10 किलो, 10 ग्राम, 1 किलोग्राम सीड में आपको 10 ग्राम स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस डालना है और आपको 4 ग्राम ट्राइकोडर्मा विरिडी डालना है। ये तरीका होता है ट्रीट करने का। और कितना आपको 24 घंटे पहले बुआई से, यानी कि जो भी आप सीडिंग करेंगे उससे 24 घंटे पहले आपको ट्रीट करना होता है। कह रहा just before sowing treat the seed with Azospirillum at 40 gram प्रति 400 ग्राम ऑफ सीड। कह रहा है कि सोइंग से तुरंत पहले आपको एजोस्पाइरिलम का यूज करना है, वो भी कितना, वो भी आपको 40 ग्राम, और 40 ग्राम किसमें, प्रति 400 ग्राम में, ठीक है, यानी कि 400 ग्राम सीड के लिए 40 ग्राम आपको एजोस्पाइरिलम यूज करना है। कह रहा sow in lines at 10 centimetre apart in raised nursery bed and cover with the sand. तो कह रहा है कि ये ट्रीट करोगे, उसके बाद आप इसको नर्सरी में सो करोगे, तो नर्सरी में जब सो करोगे तो किस स्पेसिंग के साथ, 10 सेंटीमीटर की स्पेसिंग के साथ, वो भी raised, raised bed, uh, and cover with sand. Bed के ऊपर आप उसको सीड करोगे और सीड करने के बाद उसको कवर कर दोगे ताकि हीट जनरेट हो और आराम से क्या हो जाए, जर्मिनेशन तेजी से हो सके। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है बच्चे? चलिए <clears throat> ये तो बात हो गई नर्सरी की। किसकी? नर्सरी में हमने लगा दिया प्लांट स्पेसिंग के साथ, प्रॉपर स्पेसिंग के साथ। नर्सरी में प्लांट जब लग गया तो नर्सरी में प्लांट लगने के बाद क्या, नर्सरी में प्लांट लगने के बाद आप उसको क्या करेंगे, अब उसको करेंगे फील्ड में ट्रांसप्लांट। और जब फील्ड में करेंगे ट्रांसप्लांट तो फिर आपको चाहिए होगी एक प्रॉपर स्पेसिंग। क्या चाहिए होगी? तब आपको एक स्पेसिंग चाहिए होगी। तो वही ये कह रहा है कि स्पेसिंग फॉर द वैरायटीज। कह रहा है कि जब अब हम क्या करेंगे, अब हम प्लांट हमारा तैयार हो गया है, अब कितने दिन बाद, लगभग आपका 4 वीक बाद, कितने, लगभग आपका चार दिन, चार वीक्स के बाद, यानी कि 25 दिन के बाद, 25 डेज आफ्टर आप क्या कर सकते हैं, ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं। राउंड फिगर में आप 4 वीक्स कह सकते हैं कि 4 वीक्स के बाद आप ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं। तो अब आपको ट्रांसप्लांटिंग करनी है तो आपको स्पेसिंग चाहिए होगी, और स्पेसिंग क्या रखनी है, 60 गुणा 45 सेंटीमीटर रखनी है स्पेसिंग। किसके लिए? हाइब्रिड्स के लिए। किसके लिए? हाइब्रिड्स के लिए। क्यों? अब हाइब्रिड्स मैंने आपको बताया था कि हाइब्रिड का जो सीड प्रोडक्शन होता है, आ, सीड प्रोडक्शन कर रहा हूँ, हाइब्रिड्स का जो सीड रेट होता है वो मैंने 100 से 150 ग्राम बताया था। क्या 100 से 150 ग्राम बताया था बच्चे? तो 100 से 150 ग्राम जब सीड रेट कम है तो आपको पता होना चाहिए कि अगर सीड रेट कम है तो सीधी बात है कि प्लांट से प्लांट की दूरी क्या होगी, आपकी ज़्यादा ही होगी। क्या होगी? ज़्यादा होगी। तो कितना स्पेसिंग रहेगा? 60 गुणा 45 सेंटीमीटर स्पेसिंग रहेगा।
अब उसके बाद कह रहा है कि दूसरी स्पेसिंग है 45 गुणा तीस सेंटीमीटर, ये आपकी नॉर्मल वैरायटीज के लिए चाहिए होगा। क्या नॉर्मल वैरायटी के लिए चाहिए होगा 30 गुणा पैंतालीस सेंटीमीटर? क्यों? क्योंकि इसका सीड रेट कितना बताया था मैंने, 300 से 400 ग्राम के आसपास लगभग बताया था। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि आपको स्पेसिंग भी मेंटेन रखनी है। चलिए, रोहित कह रहे हैं कैसे करें सर agriculture की तैयारी। बच्चा हम तैयारी आपकी करवा रहे हैं, बस आप तैयारी करते रहो, जो हम पढ़ा रहे हैं आप पढ़ते रहो। सुबह सात बजे, आ, सुबह से क्लास स्टार्ट होती है नौ बजे से, ठीक है। पहले IBPS AFO की क्लास चलती है, उसमें हम लोग प्रैक्टिस कराते हैं एमसीक्यूज की, ठीक है। उसके बाद दस बजे, बारह बजे के आसपास आपकी स्टार्ट हो जाती है क्या, आपकी स्टार्ट हो जाती है आईबीएफ को एजीटी की तैयारी, उसमें भी हम लोग एमसीक्यू की प्रैक्टिस करवाते हैं। यानी कि सुबह से लेकर शाम तक जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं agriculture के, प्लस इफ्को में जो और भी अदर सब्जेक्ट आने हैं उसकी भी क्लास चलती है। तो आप सुबह से लेकर शाम तक क्लास बस अटेंड करो, मेहनत करो, जितना पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़ो, आपका जरूर होगा सिलेक्शन, ठीक है। बस आप मेहनत करो, ठीक है। क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, आप चैनल, यूट्यूब चैनल को खोलो, अड्डा agriculture adda वाले को, उस पर आप देखोगे वहां पर फ्री क्लास। हाँ बच्चे, ये सब क्लास फ्री है, कोई पेड क्लास नहीं है, ये सब फ्री क्लास है, ठीक है। चलिए आगे हम बात करते हैं किसकी। अब हमने ट्रांसप्लांटिंग कर दिया है स्पेसिंग के साथ, अब हमें चाहिए क्या, अब हमें वहां पर ट्रांसप्लांटिंग करनी है। क्या ट्रांसप्लांटिंग करनी है? तो ट्रांसप्लांटिंग हो गया। ट्रांसप्लांटिंग होने के बाद अब हमें कुछ टेक्निक्स इस्तेमाल करनी पड़ती हैं कि वीड कंट्रोल रहे, मॉइस्चर कंजर्वेशन रहे, तो हम क्या करेंगे, मल्चिंग करते हैं। तो मल्चिंग कैसे करते हैं इस बात को ध्यान रखते हैं। मल्चिंग का मतलब होता है cover of the soil, to cover the soil. क्या? To cover the soil. Mulching का मतलब होता है टू कवर द सॉइल, यानी कि जो सॉइल होती है उसको कवर करने के लिए मल्चिंग का इस्तेमाल करते हैं। तो मल्चिंग का जब इस्तेमाल करते हैं तो मल्चिंग का इस्तेमाल करते हैं बच्चे, तो कह रहा mulch with black low density polyethylene sheet of 25 micron thickness and bury both the ends into the soil and depth of twenty, depth of 10 centimetre. ठीक है, चलिए रोहित करें ऑल सब्जेक्ट की। हाँ बच्चे, सभी सब्जेक्ट्स ही, agriculture के सारे सब्जेक्ट आप एक बार वेबसाइट चैनल पर देखो तो आप वहां पर इस वो करो, सारे सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे। ठीक है, चलिए वेरी गुड इवनिंग लोपा। ठीक है, तो बच्चे शुरू करते हैं। अब हम लोग बात कर रहे थे मल्चिंग की। तो मल्चिंग के लिए कौन सी पॉलीथीन, ब्लैक पॉलीथीन यूज करनी है। लो डेंसिटी पॉलीथाइलिन, LDPE का मतलब है लो डेंसिटी पॉलीथाइलिन, और कितने गेज की, तो 25 माइक्रॉन की पॉलीथीन आप यूज कर सकते हैं। दोनों साइड से उसको कह रहा है कि आप इसको Both the ends the soil at a depth of ten centimetre, यानी कि दोनों एंड पर उसको क्या कर देंगे, दबा देंगे ताकि वो उसके ऊपर चिप कायदे से सेट हो जाए और आराम से वहाँ पर क्या हो सके, वहाँ पर आपका सारे अच्छे से वो मैनेज हो सके। देखो इसका मतलब क्या रहेगा, इससे दो फायदे हैं मल्चिंग से। पहला फायदा कि आपको क्या नहीं करना होगा, आपको मॉइस्चर कंजर्वेशन हो जाएगा। दूसरा, वहां पर आपका वीड ग्रोथ नहीं आएगा। जब वीड ग्रोथ नहीं आएगा तो प्लांट्स के प्रति कंपटीशन नहीं बढ़ेगा, ठीक है। उसके बाद अगर वीड कंट्रोल करना है, वीड मान लो आप मल्चिंग नहीं करते तो आपको वीड कंट्रोल करना है, तो वीड कंट्रोल के लिए आपको पेंडीमेथाइलिन एक किलोग्राम एक्टिव इंग्रेडिएंट, क्या कह रहा पेंडीमेथाइलिन एक kilogram active ingredient per hectare या फिर फ्लूक्लोराइलिन एक kilogram active ingredient per hectare as a pre emergence herbicide. कह रहा है कि इन दोनों को as a pre emergence herbicide आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पेंडीमेथाइलिन को और फ्लूक्लोराइलिन को। एक उसके बाद कह रहा followed by hand weeding once at a thirty days after planting, यानी कि प्लांटिंग के तीस दिन बाद। चलिए आगे चलते हैं। ये अब मैंने आपको फील्ड दिखाई है। देखो आपको मालूम है कि tomato में स्टैकिंग की जाती है। क्या tomato में स्टैकिंग की जाती है? तो स्टैकिंग कई टाइप से की जा सकती है, ठीक है। बदलते जमाने के हिसाब से टेक्निक्स की भी क्या हो रही हैं, बदलती जा रही हैं, ज़रूरतें भी बदलती जा रही हैं, तो उस हिसाब से नई नई टेक्निक्स डेवलप हो रही हैं। तो ये भी एक स्टैकिंग का मेथड है, बस बशर्ते क्या किया गया, इन्होंने इसको ऐसे क्रॉस लगाकर और इस पे क्या रोप का सहारा लिया है प्लांट्स को वो करने के लिए, ठीक है। क्या किया है, रोप का सहारा लिया है प्लांट्स को वो करने के लिए। तो यहाँ पर आपको चीज़ें क्लियर दिख रही होंगी बच्चे, ठीक है। क्या यहाँ पर आपको चीज़ें क्लियर दिख रही होंगी। चलिए आगे चलते हैं, आगे हम चलते हैं। अब बात करते हैं मैन्योरिंग की। किसकी? सर मल्चिंग में ड्रिप इरिगेशन यूज करना पड़ेगा क्या? हाँ बच्चा करना पड़ेगा, ठीक है। मल्चिंग में आपको ड्रिप इरिगेशन यूज करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर आप बेड को कवर कर देंगे पूरी तरीके से, ठीक है, अगर आप बेड को कवर कर देंगे तो आप फिर पानी ले कहाँ से जाएंगे? या तो फिर आप साइड में चैनल बनाइए, चैनल से करिए, या फिर आप ड्रिप इरिगेशन लगाइए, जो सबसे बेस्ट होता है। और बेस्ट होने के साथ साथ क्या होता है, आपका एक तो वाटर कम खर्चा होगा, न्यूट्रिएंट्स आपके प्रॉपर ड्रिप से ही जाएंगे, और साथ ही साथ आपको वीडिंग की समस्या से प्रॉब्लम हो जाए, समस्या से छुटकारा मिल जाएगा, यानी कि आपको उसमें क्या नहीं करना पड़ेगा, वीड से कंपटीशन नहीं करना पड़ेगा। इसलिए मल्चिंग के साथ साथ ड्रिप इरिगेशन बहुत ज़रूरी होता है। चलिए मैन्योरिंग की बात करते हैं बच्चे। तो मैन्योरिंग जो नॉर्मल वैरायटीज होती हैं उनमें मैन्योरिंग कैसे करते हैं इसको देखते हैं। कहते हैं बेसल डोज एफ वाई एम डालते हैं 25 टन प्रति हेक्टेयर, और एन पी के का जो रेशियो रहता है वो 75, 100 और 75 रहता है, यानी कि 75, 100 और 50 किलोग्राम पर हेक्टेयर, ठीक है। 75, 100 और 50 किलोग्राम पर हेक्टेयर रहते हैं और 25 टन एफ वाई एम ये आपका किस में रहता है, बेसल डोज में रहता है।
बोरेक्स 10 किलोग्राम डाल देते हैं और जिंक सल्फेट आपका 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर डालते हैं नॉर्मल वैरायटीज में, ठीक है। टॉप ड्रेसिंग में बच्चे क्या करते हैं कि 75 kilogram nitrogen on third thirty day, यानी कि तीसवें दिन, और after planting and during earthing up, यानी कि प्लांटिंग के 50 दिन बाद आपको 75 किलोग्राम देनी है क्या नाइट्रोजन, और या फिर टॉप ड्रेसिंग से दे दो। टॉप ड्रेसिंग का मतलब आप जानते होंगे खड़ी फसल में क्या करना, फर्टिलाइजर को देना, छिड़काव करना, टॉप ड्रेसिंग कहलाता है, ठीक है। चलिए हाइब्रिड्स की बात करते हैं, यानी कि ये तो हो गया नॉर्मल वैरायटीज का डोज का डेट। अब अगर हम हाइब्रिड करेंगे, हाइब्रिड वैरायटीज यूज कर रहे हैं, तो हाइब्रिड वैरायटीज के लिए हमको एफ वाई एम तो उतनी चाहिए, लेकिन एन पी के का डेटा जो है वो बदल जाता है, यानी कि यहाँ हो जाएगा 50, 250 और 100 किलोग्राम। क्या 50 किलोग्राम नाइट्रोजन, 250 किलोग्राम फास्फोरस और 100 किलोग्राम आपका पोटास। तो यहाँ पर जो आपकी हाइब्रिड्स लगाओगे उसमें आपको फर्टिलाइजर ज्यादा देनी पड़ेगी, ठीक है। 10 किलोग्राम बोरेक्स और 50 किलोग्राम जिंक सल्फेट वो आपको देना है। ये सीधे सीधे पूछ लिया जाता है कि कितना नाइट्रोजन हाइब्रिड्स को दिया जाता है या एनपीके का क्या रेशियो रहता है, एनपीके कितना रहता है हाइब्रिड्स tomato के लिए, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। टॉप ड्रेसिंग करनी है, नाइट्रोजन और पोटास ईच 150 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर इन 3 इक्वल स्प्लिट्स एट 30, 45 और 60 डेज आफ्टर प्लांटिंग। कह रहा है कि हाइब्रिड्स में थोड़े से चेंजेस हो जाएंगे, हो जाएंगे। कैसे कि जो आपको देनी थी टॉप ड्रेसिंग वो अब 3 स्प्लिट डोजों में, यानी कि आपको तीन दिन के तीन बार देना है। कितने दिन के अंतराल पर? वो आपको देना है 30, 45 और 60 डेज के अंतराल पर, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर हैं? चलिए यहां तक क्लियर हैं तो अब हम चलेंगे आगे। अब tomato की ग्रोथ बढ़ाने के लिए एक tomato का कुछ ग्रोथ रेगुलेटर का यूज किया जाता है, तो उसकी बात कर लेते हैं। बड़ा क्वेश्चन पूछा जाता है इससे, तो वो देख लेते हैं। तो ग्रोथ रेगुलेटर में क्या tomato में ग्रोथ बढ़ाने के लिए यूज करते हैं? कह रहा स्प्रे 1.2, 1.25 ppm या 625 ml इन 500 लीटर ऑफ वाटर। ये इसका कन्वर्जन है। क्या है ये? 125 ppm का कन्वर्जन है कि कैसे हम 125 ppm बनाएंगे। तो ये यहाँ पर लिखा है कि 625 ml को जब आप 500 लीटर में घोलेंगे तो ये कंसंट्रेशन आपको मिलेगा, ठीक है। कह रहा ट्राइकेंटोनॉल, इसको आपको ध्यान रखना है। किसको? ट्राइकेंटेनॉल को आपको ध्यान रखना है। यही ट्राइकेंटेनॉल इंपॉर्टेंट है, इसी का स्प्रे किया जाता है, यही पूछा जाता है। तो कह रहा triacontanol at 15 days after transplanting and at a full bloom stage to increase the yield। कह रहा यील्ड बढ़ाने के लिए आप ट्राइकेंटेनॉल का इस्तेमाल कर सकते हैं tomato में, जिससे आपको यील्ड अच्छी मिलेगी। और कब? एक तो प्लांटिंग के बाद, कब प्लांटिंग के 15 दिन प्लांटिंग के बाद, या और दूसरा आपको फुल ब्लूम यानी कि जब फ्लावर्स अच्छी तरीके से खिल चुके हैं आपके प्लांट में तब, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर है बच्चे? चलिए अब हम बात करते हैं हार्वेस्टिंग और यील्ड की। किसकी?
हार्वेस्टिंग और यील्ड की बात करते हैं। कह रहा fruits are normally picked at a interval of four to five days in summer. कह रहा हार्वेस्टिंग गर्मियों के मौसम में चार से पांच, क्या चार से पांच दिन के अंतराल पर करते हैं। Whereas for winter crop picking should be at weekly interval. कह रहा है कि सर्दियों के टाइम हम वीकली इंटरवल पर करते हैं। और कह रहा the yield varies greatly according to varieties और सीजन। जो उत्पादन है वो वैरायटी मौसम के हिसाब से वेरी करता है। ठीक है, क्या करता है, उत्पादन के हिसाब से, वैरायटी के हिसाब से, किस मौसम में आप ग्रो कर रहे हैं उस मौसम के हिसाब से भी वो क्या करता है, वेरी करता है। कह रहा on average yield of open pollinated varieties range from 20 to 25 ton per hectare. कह रहा ओपन पॉलिनेटेड वैरायटीज यानी कि जो नॉर्मल वैरायटीज हैं वो कितना 20 से 25 टन प्रति हेक्टेयर, और हाइब्रिड्स जो हैं वो आपकी 50 टन तक चली जाती हैं। क्या, यानी कि उनका जो उत्पादन है वो 50 टन प्रति हेक्टेयर तक चला जाता है। चलिए यहां तक चीजें क्लियर हैं बच्चे। चलिए आगे चलते हैं। अब हम कुछ डिजीज की बात करेंगे, यानी कि कुछ डिसऑर्डर की बात करेंगे। किसकी, कुछ डिसऑर्डर की बात करेंगे। ठीक है सर, बीएचयू की तैयारी करनी है, बिल्कुल बच्चा तैयारी होगी, आप लोग बस मेहनत करते रहिए। मैंने आपको यहाँ पे इतना अच्छा कंटेंट दिया है, लगभग पचास पचपन क्लास, आज 55 क्लास है ये horticulture की 55 क्लास है। आप समझ सकते हो कि सारा horticulture यानी कि जो फ्रूट्स थे मैंने एक एक पढ़ा दिए हैं, यहाँ पर ये पढ़ा रहा हूँ वेजिटेबल्स, और इसके साथ साथ एमसीक्यू भी करवाता हूँ। तो जो बच्चे नए हैं जिनको अभी जानकारी नहीं है वो एटलीस्ट एक बार हमारा चैनल का जो पेज है agriculture adda का उसको खोलो, उसके वीडियोस को देखो, वहां पर आ, हर सब्जेक्ट के आपको वीडियोस मिलेंगे, हर सब्जेक्ट के एमसीक्यूज मिलेंगे। ठीक है, आप उनको देखो, उसके बाद आप डिसाइड करो कि आपकी तैयारी हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमने इतनी सारी चीजें उस पर बताई हैं, इतने सारे क्लासेस अभी भी चल रही हैं। सुबह क्लास स्टार्ट होती है नौ बजे से और रात दस बजे तक क्लासेस चलती हैं लगातार। ठीक है, तो आप अगर यही सारी क्लासेस देखते रहेंगे ना तो आपके लिए बहुत सफिशिएंट हो जाएगा। तो एक बार आप लोग वहां पर देखो, बहुत सारी चीजें हैं, हर सब्जेक्ट्स को हम लोग कवर कर रहे हैं। इफ्को की तैयारी करी है सर जी, चलिए वन लाइनर क्वेश्चन भी बता रहे हो सर। बच्चा प्रैक्टिस आपकी होती है, प्रैक्टिस आपकी होती रहेगी वहां पर, क्योंकि क्वेश्चंस बिना आप क्वेश्चन करें आप कितना भी पढ़ते रहो बिना क्वेश्चन के प्रैक्टिस नहीं होती है। चलिए, तो हम लोग पढ़ रहे थे ब्लॉसम इंड रॉट, कुछ हम डिसऑर्डर की बात करते हैं। अब tomato के जो डिसऑर्डर tomato में हो जाते हैं, क्या tomato के जो डिसऑर्डर है ये ब्लॉसम इंड रॉट है। आप फ्रूट देख रहे हैं किसके, ठीक है, क्या हम ये आप फ्रूट देख रहे हैं, इस फ्रूट में आपको दिख रहा है कि ये नीचे क्या हो रहा है, ब्लॉसम एंड पर क्या हो रहा है, रॉटिंग हो रही है, तो इसी को कहते हैं ब्लॉसम एंड रॉट। और ये किस में होता है, ये आपका tomato में होता है। और किसकी वजह से होता है ये आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो कैल्शियम की डिफिशियंसी से होता है। किससे? कैल्शियम की डिफिशियंसी से होता है ब्लॉसम एंड रॉट। और किस में होता है, tomato में होता है ये। ठीक है बच्चे, क्या होता है, tomato में होता है ब्लॉसम एंड रॉट, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत एग्जाम्स में पूछा जाता है। अब हम tomato की क्रॉप कर रहे हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर डिस्कस किए जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला है आपका, ये है आपका कैटफेस। क्या है, tomato का जो डिसऑर्डर है ये कैटफेस है। इसमें जो फ्रूट आपका होता है, क्या जो फ्रूट होता है उस फ्रूट का शेप क्या हो जाता है, खराब हो जाता है, देखने में बड़ा अजीब सा लगता है, तो इसलिए इसका नाम रखा गया है कैटफेस। और ये tomato का डिसऑर्डर है। क्या बहुत बार ये पूछा गया है बच्चे कि कैटफेस किसका डिसऑर्डर है, और कैटफेस आपका किसका डिसऑर्डर होता है, ये है आपका tomato का डिसऑर्डर। ठीक है, तो आगे चलते हैं, अगला है आपका सन स्केल्ड। क्या होता है सन स्केल्ड, ये भी एक tomato का फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है। किसका, tomato का फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। ये देखो यहाँ पर इसमें स्पॉट दिख रहा है, यानी कि स्कैल्ड दिख रहा है। तो ये होता कैसे है कि जब, जब ये फ्रूट जो है आपका सन के उसमें एक्सपोजर में आ जाता है तब ये आपका हो जाता है। ठीक है, सन के एक्सपोजर में आ जाता है, यानी कि फ्रूट का एरिया जब डायरेक्ट बहुत तेज सनलाइट के उस पर आ जाता है तब ये आपका सन स्कैल्ड हो जाता है। एजीटी की तैयारी हिंदी में बताओ बच्चे, एजीटी की तैयारी हिंदी में चलो ठीक है करवा देंगे, लेकिन पेपर तो आपका इंग्लिश में आएगा। क्या एजीटी का पेपर तो आपका इंग्लिश में आएगा, फिर आप वहां कैसे करोगे, ये भी तो बड़ी समस्या है। ठीक है, क्या पेपर आपका एजीटी का इंग्लिश में आएगा और तैयारी आप हिंदी में करोगे तो फिर पेपर में भी समस्या हो जाएगी। आप पेपर कैसे क्लियर कर पाओगे, कैसे अटेम्प्ट कर पाओगे, आपने क्योंकि तैयारी हिंदी में की है और वहाँ पेपर इंग्लिश में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये एक समस्या रहेगी। तो जो ये सन स्केल्ड की हम बात कर रहे थे बच्चे, किसकी, सन स्केल्ड की बात कर रहे थे। जब फ्रूट हमारा एक्सपोज करता है सन की लाइट में तो ये सन स्केल्ड की समस्या हो जाती है। ये किसका डिसऑर्डर है, ये tomato के डिसऑर्डर हैं जो हमने यहाँ पर डिस्कस किए। ठीक है, ये कुछ डिसऑर्डर्स थे जो हमने यहाँ पर डिस्कस किए। आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट रही। ठीक है, और हाँ एक बात बच्चों कि समय में परिवर्तन हो रहा है, मंडे से आपके थोड़े से चेंजेस होंगे टाइम में, क्लासेस कोई बंद नहीं होंगी, जो भी क्लासेस यूट्यूब पर चल रही हैं वो एज यूजुअल आपको मिलेंगी, बस सब्जेक्ट के टाइमिंग में थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, वो आपको यूट्यूब चैनल के पेज पर वहाँ पर आपको दिख जाएंगी, वहाँ से आप देख लेना टाइम को एक बार, और फिर मंडे को मुलाकात करेंगे। एक खास बात और, जो बच्चे महापैक परचेज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। 75% ऑफ चल रहा है और साथ ही साथ डबल वैलिडिटी चल रही है। क्या डबल वैलिडिटी चल रही है? तो जो बच्चे परचेज करना चाहते हैं वो परचेज कर सकते हैं वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ। वाई चार सौ तैंतालीस कोड लगाइए, adda247 डॉट कॉम पर जाइए या फिर आप adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड करिए। एप्लीकेशन डाउनलोड करके अगर परचेज करेंगे तो वहां पर आपको कुछ कॉइन्स लगा के, कॉइन वहां पर आपको ऊपर दिखेंगी, कॉइन्स लगा के आप और सस्ता कर सकते हैं। ये टेस्ट सीरीज के लिए है, जो बच्चे टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं, जैसे इफ्को एजीटी की टेस्ट सीरीज है तो वो आप परचेज कर सकते हैं। उसके लिए, उसके लिए आपको वहां पर डिस्काउंट मिलेगा। ये इफ्को एजीटी का बैच है जो आपका वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ, क्या वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ कितने का, तेईस सौ रुपए का मिलने वाला है। चलिए, इफ्को का फॉर्म भरने में हर सेमेस्टर में साठ परसेंट होना चाहिए। हाँ बच्चे, इफ्को का फॉर्म अगर आपको भरना है तो हर सेमेस्टर में आपको साठ परसेंट होने चाहिए, ये नियम है। ठीक है, क्या ये नियम है? आपके साठ परसेंट हर सेमेस्टर में होने चाहिए। चलिए, ये इफ्को का बैच है, बारह तारीख से शुरू हो रहा है। कब से? बारह अप्रैल से शुरू हो रहा है। ज़्यादा समय नहीं है, दो ही तीन दिन का बचा है। बहुत सारे बच्चों ने परचेज कर लिया है। नया बैच स्टार्ट होगा उस दिन से, और जो बच्चे परचेज करना चाह रहे हैं वाई चार सौ तैंतालीस कोड का इस्तेमाल करके उसको आप परचेज कर सकते हैं। अभी आपको ऑफ मिल रहा है तो ये तेईस सौ रुपये का पड़ने वाला है। चलिए, ये है agriculture का महापैक। चलिए, तो जो बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको अमेजिंग वीडियोस जो हैं हम लोगों की वो मिलती रहें। और मंडे को आप लोग एक बार जरूर टाइम देख लीजिएगा आप पेज पर, वहां पर आपको नया टाइम टेबल सब दिखेगा। उसके बाद आप लोग हम मुलाकात करेंगे मंडे को, और तब तक के लिए जय हिंद।